तो चलिए, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का एक और नए वीडियो पे। तो जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा कि निदेशक Icds महोदय के द्वारा राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद कर दिया गया है और इसका नोटिफिकेशन भी आप लोगों को प्राप्त हुआ होगा। मैंने उस पर एक वीडियो भी बनाया था और उस लेटर में आप लोगों को एक चीज़ और मेंशन की गई थी कि जो भी तीन से छः वर्ष के बच्चे हैं उनके बीच सेविका गृह भ्रमण करके राशन वितरण करेंगी। तो उसमें आप लोगों को पोषाहार से संबंधित कोई भी डिटेल्स ये नहीं दिया गया था कि कितनी कितनी मात्रा में क्या क्या चीज़ें वितरण करनी है, कितने दिनों के लिए वितरण करनी है और आंगनबाड़ी केंद्र कितने दिनों के लिए बंद रहेगी, इन सभी के बारे में उस लेटर में कोई भी जानकारी नहीं दी गई थी। तो देखिए, Icds महोदय के द्वारा एक और नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये जो लेटर है चार एक दो हज़ार तेईस को जारी किया गया है। तो इसमें आपको पूरी डिटेल्स दी गई है कि कितनी मात्रा में और कितने दिनों के लिए बच्चों के बीच पोषाहार है वो वितरण करना है। तो चलिए इस लेटर में आपको यही सारी डिटेल्स दिखाने वाले हैं। आई होप आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसा कि ये जो लेटर है वो Icds महोदय के द्वारा भेजा गया है। सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी और सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को ये लेटर भेजे गए हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग विषय में देखेंगे लिखा गया है कि शीतलहर के कारण तीन से छः वर्ष के बच्चों के लिए गृह भ्रमण कर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराने के संबंध में, यानी कि जो भी तीन से छः वर्ष के बच्चे हैं उनको गृह भ्रमण करके जो खाद्य सामग्री है, बच्चों को पोषाहार है, वो वितरण करना है। नीचे आपको पूरी डिटेल्स दी गई है कि किस प्रकार से आप लोगों को कितनी मात्रा में खाद्य सामग्री वितरण करनी है। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अब नीचे आते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे जो पिछला लेटर जारी किया गया था तीन एक दो हज़ार तेईस को, और नीचे लिखा गया है महाशय उपयुक्त प्रासंगिक पत्र के द्वारा शीतलहर से बच्चों के बचाव हेतु राज्य के आंगनबाड़ी केंद्रों को संचालन या व्यवस्था के संबंध में कतिपय निर्देश दिए गए हैं। इस संबंध में अग्रेतर सूचित करना है कि गर्म पका भोजन के बदले दस दिनों का पोषाहार खाद्य सामग्री यानी कि thr निम्न तालिका के अनुसार किया जाना है। देखिए, अब आप लोगों को पता ही है कि आंगनबाड़ी केंद्र बंद है तो गर्म पका भोजन नहीं दे सकते हैं, तो 10 दिनों के लिए आपको thr के रूप में बच्चों को पोषाहार वितरण करना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा नंबर ऑप्शन दिया गया है, शेष पंद्रह दिनों का गर्म पका भोजन आंगनबाड़ी केंद्रों पर निदेशालय के पत्रांक 2027 दिनांक उनतीस चार दो हज़ार बाईस के निर्देशानुसार किया जाएगा। यानी कि आप लोगों को पता है टोटल महीने में 25 दिनों के लिए बच्चों को गर्म पका भोजन दिया जाता है, तो 10 दिनों के लिए यहाँ पे मान लीजिए कि दस दिनों के लिए ही छुट्टी रखा गया है, बाकी बचे पंद्रह दिन। तो पंद्रह दिन आपको जिस प्रकार से गर्म पका भोजन आंगनबाड़ी केंद्रों पे बनता है वैसे ही आपको बना के बच्चों को खिलाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा गया है तीसरा नंबर ऑप्शन, WBNP के योजना अंतर्गत द्वारा चावल का आवंटन उपलब्ध कराया जा चुका है। यानी कि जो पोषाहार का पैसा है उसमें चावल का आवंटन पहले ही करा दिया जाता है, उसके बाद आप जितने भी पोषाहार की राशि है वो आपको दे दी जाती है, ठीक है। और चौथा नंबर ऑप्शन दिया गया है, चावल की अनुपलब्धता की स्थिति में बाजार दर पर चावल का क्रय किया जा सकता है। अगर आपके पास चावल की उपलब्धता नहीं है तो बाजार दर से आप लोग चावल को क्रय कर सकते हैं। और पांचवा नंबर ऑप्शन दिया है, गर्म पका भोजन के बदले सामग्री का वितरण दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार तेईस से तेरह एक दो हज़ार तेईस तक करवाया जाए। तो यहाँ पे साफ-साफ देख सकते हैं लिखा गया है कि जो दस दिनों का पोषाहार वितरण किया जाएगा वो ग्यारह जनवरी से लेकर तेरह जनवरी के बीच में आपको ये पोषाहार वितरण कर देना है। उसके बाद नीचे में आएंगे, छठा नंबर पॉइंट दिया गया है, खाद्य सामग्री का वितरण आंगनबाड़ी विकास समिति के सदस्यों की उपस्थिति में करवाना सुनिश्चित किया जाए। यानी कि जिस दिन आप लोग ये बच्चों को दस पोषाहार देंगे उसमें विकास समिति के जो भी सदस्य रहेंगे वहाँ पे उपस्थित होके जो पोषाहार है उसका वितरण करवाएंगे, ठीक है। अगला पॉइंट दिया गया है, खाद्य सामग्री के वितरण का अनुश्रवण जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी एवं महिला पर्यवेक्षिका के द्वारा किया जाना आवश्यक है। जो भी आप लोग वहाँ पे बच्चों को पोषाहार वितरण करेंगे उसका अनुश्रवण इन पदाधिकारियों के द्वारा किया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पे मात्रा दिखाने वाला हूँ कि प्रति बच्चों के हिसाब से जो पोषाहार है वो कितनी मात्रा में वितरण करना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आप लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं तीन से छः वर्ष के बच्चों को दस दिनों के लिए पोषाहार सामग्री THR के वितरण हेतु विवरणी। यहाँ पे खाद्य सामग्री में दिया गया है चावल कितना मात्रा में देना है प्रति बच्चे के हिसाब से, तो 800 ग्राम देना है। दाल 400 ग्राम देना है प्रति बच्चे के हिसाब से, गुड़ 400 ग्राम, अंडा पाँच अदद प्रति बच्चे के हिसाब से आपको वितरण करना है, ठीक है। और यहाँ पे दर दिया गया है, जो दाल का रेट है सरकारी रेट वो उनहत्तर रुपये पर केजी के हिसाब से है। यहाँ पे गुड़ का दर दिया गया है पैंतालीस रुपये पर केजी और अंडा का आठ रुपये प्रति अदद। तो इस प्रकार से आपको ये नोट कर लेना है और आपको ग्यारह से लेकर तेरह तारीख के बीच में जो भी तीन से छः वर्ष के बच्चे हैं उनको ये पोषाहार THR के रूप में वितरण कर देना है। I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई कमेंट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।